तो पिछले सेशन में हम लोगों ने सीखा कि अगर हमें कोई package बनाना है और उस particular package को current location पे बना के या other location पे बना हुआ है तो उसको ऐसे कैसे use करना है यह सारा चीज आपको बताया ठीक है इस session में हम discuss करेंगे कि एक class जो की एक package से बिलॉंग करती है और दूसरी class किसी दूसरे package से बिलॉंग करती है तो उसको कैसे use करेंगे हम ठीक है मतलब एक class है जो एक किसी package से बिलॉंग करती है तो उसे कैसे use करेंगे यह सीखेंगे हम और साथ ही साथ यह सीखेंगे कि चलो इसको बताने से पहले एक और चीज आपको बता देता हूँ चल जावा में हर class किसी ने किसी package से बिलॉंग करती है, अब किसी भी class को reuse करना है, चाहे वो बनी बनाई हो चाहे user defined class हो, तो उस class को reuse करने के कितने तरीके होते हैं, जावा में किसी class को reuse करने के कितने तरीके होते हैं, अगर कोई भी class हमारी बनी बनाई हो या कैसी भी हो, तो उसको क्लास को रियूच करने के कितने तरीके होते हैं देव बताओ देव मिस्टर देव बताईए किसी क्लास को रियूच करने के कितने तरीके होते हैं आप हम आ बोलोगे है कि है अब आज नहीं आ रही है किया देव आ रही है यार येस नो बताये करो कोई वो थोड़ी नहीं थोड़ी आ हैं चला देने वाला हूं नहीं आ रही है नहीं पता है नहीं आ रहा रहा है अभी प्ल tenemos लगता है मुझे तो प्लीज वह काम नहीं कर एक रेंट यूज कर सकते हैं रही हो और extend नहीं करेंगे, that is extend करने वाले तरीकों को inheritance बोलते हैं, extend नहीं करेंगे तो object बना सकते हैं, समझे, तो दूसरा तरीका object बना की यूज कर सकते हैं, that is association, association and inheritance, इस दो तरीके होते हैं कि इस class को reuse करने के, ठीक है, तो कोई भी class यूज करिए, जैसे माल लिजे कि मैं यहां से scanner class य double n-e-r scanner as it goes to new scanner, मैं scanner class को reuse करने के लिए क्या यूज कर रहा हूँ, scanner class का object बना रहा हूँ, और यहां पर मैंने लिख दिया, system.in, ठीक है, सही लिखा है या नहीं लिखा है बताओ, देव, scanner class का object हमने बना ती है, इसका मतलम class को reuse करने जा रहे हैं, अरे बोलो भाई, नहीं बोलोगे, फिर नहीं बोल रहा हूँ, आवाज नहीं आ रही है, क्या सर, object, अरे मैं कहे रहा हूँ कि scanner class को यूज करना चाहता हूँ, scanner class का object बना दिया, मैंने तो कोई गलत तो नहीं नहीं किया, नहीं से, तो लेकिन फिर भी जब मैं इसको चलाओंगा, तो यह error आ जाएगा, जावा सी हाइफन डी डॉट टेज डॉट जावा, यह error आ जाएगा, क्यों आ गया error, खेह रहा है कि यह cannot find the symbol, scanner नहीं मिलना है उसे, है, बोलोगे क्यों नहीं मिलना है, पता नहीं से, पता नहीं सर, सोचो दिमाग लगाओ, पता नहीं कहने से, सोड़ी नहीं काम चलेगा, सोचना पड़ेगा हमें, सोचो, जब सोचो कि तभी उसका निसकर्स निकलेगा, तो इसका निसकर्स यह है, बताएं सर, हाँ, बताएं सर, बताएं सर, उपर लिखती जिए, क्या import, जी सर, आप बिल्कुल बढ़ियां बता रहे हो, बढ़ियां बता रहे हो, अरे चुप तो सुम रहू, बोलने तो दोगे, सर. मैं बोल ल sos बड़ियां बता रहे हो, इतना बड़ाई भी कर रहा हो, ओ पर से बोलते चल जा रहे हूँ, तो आसनते रहो, जब जब पोल जब लो जब बोलना है, बोलता ही नहीं है, तो बोलते चले जाते होँ, ठीक है तो कहने का मतलब ये है कि देखो एक फॉर्मूला होता है जावा में जावा ग्रामर और रूल रेगुरेशन प्रिवर करता है पता ही आपको जावा कहता है कि एगर कोई क्लास कहीं यूज कर रहे हो चाहे इनहरिटेन से यूज कर रहे हो चाहे असोसियेशन से यूज कर रहे हो तो क्लास जिस पैकेज से बिलॉंग करता है उस पैकेज को इस प्रोग्राम में अटेज कर दो पैकेज को अटेज करोगे तभी क्लास यूज कर पाओगे क्योंकि class package से विलांग करता तो package के साथ class को लिखो समझे package के साथ इसको लेके आना है ये बिल्कुल उसी तरह से हो गया कि जैसे मालो कि आप bike पे बैठे हो ठीक है और मैं कहूंगा आप मेरे घर आ जाओ मालो 2 km पहले आप मिले तो bike के साथ ही आओगे ऐसे थोड़ी ना bike को छोड़ के आप चले आओगे पॉस्वल अगर आओगे दिक्कती होगा bike चूरी हो जाएगी कुछ भी हो जाएगा समस्या आजाएगी अगर मैं कहीं से हूँ तो मैं किसी घर में हूँ तो मैं अगर मेरी कभी भी बात करी जाएगी तो मेरे घर से relate करके बात करी जाएगी तो इसी लिए compiler कहता है कि हमें किसी class को जब आप यूज कर रहे तो उसका fully qualified path पता होना चाहिए वो कहाँ पे है तो जब किसी class को आप यूज करते हो तो class जिस package से belong करता है वो package आपको attach करना होता attach करने के दो तरीके with import without import और अगर without import कर रहे हो तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा java.util.scanner क्योंकि scanner class यूटिल package से belong करती है ठीक है अब ये program में कोई error नहीं है समझ में आया देव कोई error नहीं है और अगर ये यूटिल नहीं लगाओगे आप अलग से यूज करना चाहते हो तो आप क्या करिए आप क्या करिए आप एक काम कर लिजे आप यूटिल को हटा दिजे ठीक है यह अटा दिजे और आप इसको अपने class में import कर लिजे तो दो तरीके हो गए import और without import तो import करोगे कैसे करोगे क्या करोगे लिखोगे import import package यानि कि जावा is a package यूटिल is a sub package and scanner is a class S-C-A-N-E-R तो कई लोग कहते हैं कि जब हमने scanner को import कर लिया तो क्या object बनाना जरूरी है तो हाँ import तो हम बस link करने के लिए करते हैं compiler को बताने के लिए करते हैं कि देख लो हमारी ये class इस package में है और object तो हम इसलिए बना रहे हैं ताकि उसकी चीज़ों को हम memory दे पाएं उसको हम reuse कर पाएं ठीक है और object ही नहीं मैं inherit भी कर सकता हूँ अगर मैं inherit कर रहा हूँ तो क्या import करना जरूरी है ये भी लोग को पुछ लेते हैं तो बिल्कुल यार inheritance एक अलग चीज़ है जिसका काम होता है reusability और import तो एक अलग चीज़ है जिसका काम होता है attach करना package को बताना तो जब जब आमें कोई class किसी भी package से बिलॉंग करती है और उस particular class को use कर रहे हो तो आपको सोचना होता है देखना होता है यार ये class किस package से बिलॉंग करती है जिस भी package से बिलॉंग करती है वो package को आपकी program में attach करना होता है then reuse करना होता है बात सब्सक्राइब, तो that is reusability, that is reusability, तो attach करना होता है, जो reusability करते हैं तो लक्षी होती है, attach करने के दो तरीके, with import और without import, ये cable scanner की case में नहीं है, जावा की कोई भी class यूज करो, आपने का system तो यूज किया मैंने, इसको तो attach नहीं किया, क्योंकि ये पाई जाती है java.lang package में, और हमारे java में java.lang package already import होता है, हमें इसको import करने की जरुद नहीं होती है, यानि कि java.lang package हमारे system में already import होता है, इस तरह से, star लगा के, star का मतलब हो गया, कि इस package के अंदर आने वाली सारे classes, अब जैसे util के अंदर तो array list भी है, util के अंदर तो link list भी है, तो अगर मैं scanner को किवल यूज कर रहा हूँ, तो एक बार में एक ही class को attach कर सकता हूँ, अगर दूसरे को करना है, तो मैं लिखूँँगा java.util.arraylist, ठीक है, तो एक बार में या तो एक class को आप attach कर सकते हो, या आप star लगा के एक साथ util package के सारे classes को attach कर सकते हो, तो star का मतलब हो गया कि util package के अंदर आने वाली सारे classes को हमने import कर लिया, attach कर लिया, link बना लिया, जो कि एक costly process हो गया, इसको नहीं लगाना चाहिए, क्यों नहीं लगाना चाहिए, अरे भाई, अगर आपने star लगा दिय तो इसका मतलब util package के अंदर अगर एक हजार classes है, तो एक हजार के लिए link बन जाएगा, इसके लिए एक ही link बनेगा, तो यसे lang जो हो है न, वो java के अंदर commonly used classes को रखती है, और lang package में जो commonly used classes हैं, उन classes को आप जब program में use करते हो, तो उनको attach करने की जरूरत नहीं है, क्योंक पूप आपको चीज़े समझ में आ गई, बोलिये, बोलिये भई, नहीं समझ में आया, तो java में rule क्या है, फिर से मैं बता रहा हूं, java में, हाँ, पूछो question, पहले question, पहले question, यह जैसे import करते हैं, ठीके link package जैसे import है, तो वो compiled time पे import होता होगा, compiler के लिए बिल्कुल, अगर import, compiler के लिए import करा गया है, compile time पे मत बोलो, compiler के लिए import करा गया है, क्योंकि, अगर import, अगर नहीं चलेगा, बन्दब compiler फिर हो जाएगा, दिक्कत आजाएगी हाँ बिल्कुल वो compiler add करता है इंपोर्ट जो करता है नहीं वो compiler के लिए already यानि कि समझ लो कि उसका class path set करके रख दिया गया है कहीं पे उसको import कराके रख दिया गया है कहीं पे वो direct available करा दिया गया है और ऐसा बोल दो हम ठीक है compiler कर लेता है ऐसे ही समझ लो ठीक है मतलब उसका हिस्ट्री तो हमने भी आज तक देखा नहीं वस यहीं है कि हम यह मान के चलते हमें भी यही पताया गया है कि वह लैंग को हलक से करने की जुरुत नहीं पड़ती है लेकिन lang package के अंदर further sub packages भी है अब जैसे मैंने लिखिया java.util.star तो इस star का मतलब होता है कि यूटिल package के सारे classes ना कि sub package अब यूटिल के अंदर further कोई sub package होगा न तो इसको अलग से करेंगे मतलब example के तौर पे जैसे java के lang package मैंने star लगा दिया तो मतलब lang package की सारे classes को हमने attach कर लिया बट lang के अंदर एक reflect package है ठीक है तो इसको मुझे अलग से करना पड़ेगा और dot star लगाना पड़ेगा फिर इसकी subclasses की बात हो रही है तो star means classes ना की packages ठीक है तो आपका जो question है कि वह वह सबके लिए compiler करके रख देता है तो हाँ बोल सकते हो compile time जैसे compile करते हो तो समय लोग आपके code में वह internally import लिख दिया जाता है compiler लिख देता है बोलो भई चले आगे कि यह sir तो जावा में यह rule है कि जावा में हर class किसीने एकुछी पैकेज से तो बिलॉंग करती है कोई class किसी package हो ऐसा पॉसिमी है वहश्ल होगा तो default package तो जावा रिक्मेंड में करता है कि अब डिफॉल्ट package हे घड़ हमें तो Java में जब हर class किसी ने किसी package से विलॉंग करती है और किसी class को जब यूज करोगे तो पहले package अटेच करो या तो import करो या तो direct fully qualified path बताओ ठीक है तब चलेगा तो ये rule आपके बहुत जरूरी था जो मैंने आपको समझा दिया पूरा program मुझे चलाने की जुरूरत नहीं है कि scanner का अब जैसे मैं frame यूज करना चाहता हूँ तो ये awt package में है तो मैं awt को import करूँगा आयो मैं आपको पढ़ाऊंगा input output input output की classes जुच करूँगा तो इसको import करूँगा तो ये सारा चीज़ आपको पता होना चाहिए चलिए अब वही rule हमें खुद भी follow करना है अब हम खुद भी ऐसा करने वाले हैं अब हम खुद अब मैं बलकि एक folder बनाता हूँ अलग से package practice ठी ठीक है और इसमें ये class अपना डाल देता हूँ ठीक है अब मैं आपको कुछ चीज़ बताने जा रहा हूँ जरा समझेगा मैं न पीवन package बनाता हूँ ये सब हटा देता हूँ ये तो knowledge के लिए बताए आपको main method main method हटा दूँ रहने दूँ आपकी इच्छा है माल लिजे कि मैंने कोई data बना लिया यहां पर ठीक है माल लिजे आपने यहां पर कोई method बना लिया है तो कोई data है कोई method है इस तरह से हम बना सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात है ठीक है यहां पर हमने show लिख दिया तो अगर म same package है यह बिल्कुल perfect तरीके से चलेगा लेकिन मैं answer नहीं करूँगा मैं यहीं पर एक और file बना दूँगा इसी के parallel ताकि आपको यह समझ में आए एक बना दिया मैंने test दूसरा बना दिया हमने test1 ठीक है तो पहले चलो मैं test को आपको run करके दिखा देता हूं only test को तो इसमे main method तो है object बना देंगे t is equals to new of test और उसके बाद t.show को call कर लेंगे और x को call करना है तो t.x भी call हो जाएगा t.x ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अब यहाँ पे हम आते हैं cmd लिखते है जावा c hyphen d अभी hyphen d आपके एकदम प्रयोग मंदब used to हो जाई है यह देखिए प्रोग्राम compile हो गया package बन गया लिखा java package class और यह run हो गया ठीक है अब मैं चाहता हूँ न कि यही same class और मतलब इस class की यह data हो गया रहा है और सारी चीज़ों को दूसरे class test one में लेके जाऊं यहाँ पे और इसके package का नाम दूसरा है मान लो same नहीं अलग है ठीक है यहाँ पे मैं इसको use करना चाहता हूँ कैसे करूं देओ बताओ एक class को दूसरे class में कैसे reuse करा जा सकता है अभी अभी आपने बात करा है हमने बात करा है कैसे करा जा सकता है पड़ बताओ उसका object बना के कर सकते हो इनहरीट करके भी कर सकते हो टेस्टी जी गोस्टू न्यू टेस्ट और ऐसे अगर object बना के हम करेंगे तो सही है चलेगा नहीं चलेगा आप चला के देख लीजेगा क्या करना पड़ेगा इंपोर्ट किसको पीवन को तब चलेगा ठीक है है cmd javac-d.test1.java एक मिनट यहां पर इंपोर्ट हटा देता हूं आप देखोगे एरर आएगा एरर तो अभी भी आ रहा है लेकिन वो किशी और रेजन से आ रहा है कि ओहो गड़बड कर दिया मैंने control क्या कर दिया मैंने यार इस class का नाम test file का class का नाम टेस्ट बन दे दूँगा और आप जेर बनाऊंगा आप टेस्ट वाइंट है तो बिल्कुल सही बात है तो यह कंफ्यूजन हो गया था मुझे ठीक है तो अब कंपाइल करूंगा तो यह कंपाइल नहीं होगा करक कैन नौट फाइंड एरर देखना द्यान से यह class नहीं मिल लई है हमने का भाई तुझे अभी भी नहीं मिल लई है यह लो इंपोर्ट ना करके दूसरा वाला तरीका यूज कर लिया अब बताओ तो अब दूसरा एरर देगा देखना क्या एरर दे रहा है तो यहाँ पे एक रूल आपको समझाना था कि अगर कोई class package के बाहर जाती है तो class must be public class package के बाहर तभी जायेगी जब क्या होगी? to public data package के बाहर तभी जायेगा जब होगा प्या? to public सब्सक्राइब एना प्रेयरं इसाइं प्रेट इसा चीज है डिवियर जो इसाना क्रें सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं यह दूसरा cmd है कभी पहले का java c-d dot लगा के मैं कर दूंगा star dot java एक साथ सब compile हो जाएगा दोनों खतम मैंने दोनों लगा दिया एक साथ compile कर दिया बस java p1 dot p2 dot test 1 चल जाएगा ठीक है अच्छा मैंने call नहीं किया test 1 में method तो call करेंगे तभी तो output आएगा t.show और t.show जो भी है तो मैंने वो call नहीं किया था compile और call ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि हमने दो rule समझा वो हमने import का view यहाँ समझ लिया और साथ में यह भी सीख लिया कि package एक class के बाहर package के अंदर अगर कोई data है package के बाहर class तभी जायेगा जब वो public होगा तो एक class की सारी चीज़े आप package के बाहर तभी ले जा सकते हो जब वो क्या होगा public होगा यानि कि public चीज़े ही class के बाहर जाती है public नहीं है तो class के बाहर नहीं जाएगा तो if you want to reuse the class, data, method, conceptor outside the package so class, data, member, member, function, conceptor, all things must be public अगर किसी class की सारी सीजे public है तभी वो package के बाहर जाएगा नहीं तो नहीं जाएगा package के बाहर सीजे तभी जाती है जब वो public होती है नहीं है तो नहीं जापा है इसका मतलब यह हो गया कि Java में जो भी class आप reuse करते हो वो भी public होंगी पबलिक नहीं होंगी तो जाएगे कैसे यूज कैसे होंगी तो ये सब चीजे आपको पता होना चाहिए overall clear है या नहीं है बोलो भई इतना प्रैक्टिस करोगे कि आगे पैकेज के अंदर और थोड़ा सा बता दूंग बोलो बोलो देव क्या कह रहे हो तुमारी बात माने जाएगी मिस्टर देव clear अधर बताओगे इतना प्रैक्टिस करोगे कि आगे पढ़ा दूंदे पैकेज में और इतना प्रप्रेश कर दो रखिए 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 रखिए